हेलो, नमस्कार बच्चों, प्यारे बच्चों, आज 14 चैप्टर की लास्ट क्लास, फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा प्रॉपर तरीके से। फिर हम लोग इसके बाद एक नए चैप्टर की शुरुआत करेंगे जिसका नाम है metal and non metal, third chapter. वो भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा ही चैप्टर है, जल्दी जल्दी खत्म हो जाएगा वो भी, ठीक है। चलिए इसका आखिरी कुछ पड़ाव रह गया तो वो खत्म करा देता हूँ पहले। टाइडल एनर्जी हो गई थी, वेव एनर्जी हो गई थी, ओशन थर्मल एनर्जी भी हो गई थी, और भाई कह रहा है क्या, जियो थर्मल एनर्जी। चलो तो जियो थर्मल एनर्जी क्या है बच्चों, इसमें क्या होता है जियो थर्मल एनर्जी में कि जमीन की हीट से हम लोग जमीन की हीट से एनर्जी लेते हैं। मतलब जैसे ये अर्थ है भाई, ठीक है, इसके नीचे भाई आपको पता ही है अर्थ क्रस्ट है, मेंटल है, ठीक है, कोर है, इस तरीके, यानी जैसे जैसे नीचे जाएंगे टेम्परेचर क्या होगा, लगातार बढ़ता चला जाएगा। जैसे जैसे हम लोग नीचे जाएंगे टेम्परेचर क्या होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। और जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपको पता है भाई उसमें भाई टेम्परेचर बढ़ रहा है तो इसका मतलब उसमें एनर्जी है। तो बस इन लोगों ने बहुत बड़ा प्लांट लगा देते हैं, उसमें से हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। हीट एब्जॉर्ब करके इसी तरीके से जैसे मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रिसिटी का फॉर्मेशन किया जाता है, वही टरबाइन घुमा के, शाफ्ट घुमा के, जनरेटर स्टार्ट करके, और दोबारा क्या किया जाता है भाई, इसे एनर्जी में कन्वर्ट कर लिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसकी एनर्जी का यूज करके हम एनर्जी, इलेक्ट्रिक एनर्जी बनाते हैं, ठीक है भाई। अच्छा, तो इसके एडवांटेज क्या है कि भाई ये इकोनॉमिकल यूज में ज़्यादा बढ़िया रहेगा, मतलब सस्ते में, कम से कम में हो जाता है। और डिसएडवांटेज क्या है भाई कि ये हर जगह पे अवेलेबल नहीं किया जा सकता है, ठीक है। चलिए इसके बाद आता है बायोमास एनर्जी, ठीक है, बायोमास एनर्जी। अब बायोमास एनर्जी क्या होती है भाई कि जिसमें एग्रीकल्चर वेस्ट, ठीक है, काउ डंग, तो ये सब, यानी जिसे हम रिन्यूएबल कर सकते हैं, मतलब हम जिसे दोबारा पा सकते हैं। जैसे भाई क्या काउ डंग दोबारा पा सकते हैं, वेस्ट जैसे कूड़ा वगैरह, कचरा वगैरह, ये सब दोबारा पा सकते हैं। तो जो भी चीजें हम दोबारा पा सकते हैं उनसे हम लोग बायोमास एनर्जी बनाते हैं, ठीक है। जैसे चारकोल, ठीक है, चारकोल क्या है भाई, चारकोल क्या है आपको पहले बताऊं। Charcoal, wood and charcoal, wood is a biomass, ठीक है, क्योंकि लकड़ी को दोबारा उगा सकते हैं हम, ठीक है। When wood is burned heat is produced, so wood has been used as a fuel for a long time. मतलब क्या कि लंबे समय से, लंबे समय से ये जो फ्यूल की तरह यूज करा जा रहा है वुड को, आपको पता ही है भाई गांव में लकड़ी से खाना बनाते हैं, ठीक है। Wood can be converted into much better fuel called charcoal, और वुड को ही कन्वर्ट किया जा सकता है चारकोल में, ठीक है, और वो उससे काफी अच्छा फ्यूल है, ठीक है।
चारकोल में charcoal is a mainly carbon, charcoal is a better fuel than wood, ठीक है। और चारकोल जो है वो लकड़ी से ज्यादा अच्छा फ्यूल है। क्यों? रीजन, क्योंकि charcoal has a higher calorific value, मैं बता चुका हूँ क्या होता है ये। Charcoal does not produce smoke, charcoal जलने पे आग धुआँ नहीं निकालता। Charcoal is a compact fuel which is easy to handle and convenient to use, मतलब जिसे क्या है, एक अच्छा फ्यूल है, ये जलाना और हैंडल करना क्या है, बहुत आसान है, ठीक है भाई। ठीक, इसी तरह से काउ डंग, काउ डंग समझते हो ना, जिसे हम लोग कंडे उपले वगैरह पता नहीं क्या क्या कहते हैं, ठीक है, वो भी एक बायोमास है, ठीक है, जिसे कैटल डंग कहते हैं हम, ठीक है। लेकिन इसके ना कुछ दिक्कत है क्या कि जब जलता है तो भाई बहुत ज्यादा स्मोक पैदा करता है, ठीक है। और क्या है, dung cake produce a lot of smoke burning air pollution, cause air pollution. Dung cake do not burn completely, और ये जो काउ डंग होता है या एनिमल डंग होता है ये कभी भी क्या नहीं होता भाई, कंप्लीटली नहीं जलता। ऊपर से इसकी कैलोरीफिक वैल्यू भी क्या होती है, बहुत ही लो होती है, ठीक है। चलिए, तो फिर इसी का एक बेटर ऑप्शन आया, इसी का एक बेटर ऑप्शन आया। क्या है भाई बेटर ऑप्शन, देखो जरा, ठीक है, इसी का एक बेटर ऑप्शन आया। हम्म हम्म तो क्या है ऑप्शन, बेटर ऑप्शन, देखो जरा। एक ना बहुत बड़ा सा भाई गवर्नमेंट ने बहुत बड़ा गड्ढा खुदवाया और उस गड्ढे के अंदर भाई कुछ भाई इस तरीके से ऐसे, ठीक है, और यहाँ पर हाई प्रेशर पाइप लगवाया भाई, ये हाई प्रेशर पाइप, और ये कंटेनर आए बड़े बड़े जिसमें गैस को स्टोर किया गया। अब किया क्या इन्होंने भाई, सुनेंगे जरा ध्यान से भाई, ये बहुत बड़ा सा भाई क्या किया, गड्ढा खुदवाया और सीमेंटेड करवा दिया, जिसे डाइजेस्टर कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है, डाइजेस्टर, ठीक। अब क्या किया भाई, अब उन लोगों ने क्या किया, जितना भी वो कूड़ा इकट्ठा करते थे, जितना भी कूड़ा इकट्ठा करते थे, ये गीला कूड़ा, यानी जिसे हम, हमें पता है भाई गीला कूड़ा है, रीयूज तो कर नहीं सकते इसका, तो क्या करते थे, जितना भी यानी कि वाटर होल्डिंग वेस्ट था वो सब ला ला के इसके अंदर डाल दिया गया, अब वो कुछ भी हो सकता है, मरे हुए जानवर हो सकते हैं, ठीक है, उनके भाई वेस्ट हो सकते हैं, ठीक है, और क्या जो भी हम खाना वगैरह खाते हैं जिसमें वेस्ट प्रोडक्ट, जैसे मान लो किसी ने बर्गर खाया, आधा खाया फेंक दिया, पिज्जा खाया फेंक दिया, रोटी सब्जी वगैरह खाई फेंक दी, उसमें पानी वानी धो दिया, बर्तन धो दिया तो बहुत सारा कूड़ा निकला, उसको फेंक दिया, ठीक है, तो ये सारे कूड़े को उठा के इसके अंदर डलवा दिया गया, ठीक है। अब क्या देखा उन्होंने कि तीन चार महीने बाद इसमें से बहुत ही बुरी वाली स्मेल आने लग गई। क्यों? क्योंकि ये सड़ने लग गया, और जब सड़ने लग गया तो इसके अंदर से ऐसे गैस प्रोड्यूस होने लग गई जो फ्लेमेबल थी, ठीक है। तो जब इसको हल्का सा निकाल के चेक किया गया तो देखा गया कि भाई ये तो सही में यार आग लग रही है इसमें और जल रही है। और जब जलाया गया, टेस्ट किया गया तो ये देख रहे हैं कि भाई जब जल रहा है तो धुआँ भी नहीं निकाल रहा, स्मोक भी नहीं निकाल रहा। और जब स्मोक नहीं निकाल रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि स्मोक नहीं निकाल रहा है तो इसका मतलब भाई ये एटमोस्फेयर के लिए एयर पोल्यूशन फ्री है, मतलब ये एयर पोल्यूशन नहीं करेगा, वायु प्रदूषण नहीं करेगा। तो बस इतना सा था, ये सारा का सारा वाटर से भाई मिला के इसको गाढ़ा करके छोड़ दिया, जो कि एक बदबूदार सब्सटेंस बना जिसे हम कहते हैं स्लरी। क्या कहते हैं? स्लरी, ठीक है जी, स्लरी, स्लरी कहते हैं। और फिर भाई जब क्या हुआ कि इसमें से गैस प्रोड्यूस होने लगी तो ये हाई प्रेशर पाइप होते हैं, ये सारी गैस इसके अंदर आ गई भाई, और इस तरीके से इन गैसेस को क्या कर लिया गया, स्टोर कर लिया गया, ठीक है। और फिर भाई अब ऐसा तो है नहीं कि ये डाइजेस्टर मान लो ठीक है बहुत बड़ा गड्ढा खोदा तो ऐसा तो है नहीं कि ये कहीं भरेगा नहीं, भर जाएगा। अब भरने के बाद फिर क्या करें, इस वेस्ट का क्या करें भाई, ये तो किसी काम की नहीं है, ये तो है वेस्ट। अब ना ही ये किसी जानवर को दे सकते हैं खाने को, ना ही मिट्टी में दबा सकते हैं, क्या करें फिर? तो भाई मिट्टी में ही दबा सकते हैं। कैसे? क्योंकि जब ये इस तरीके से सड़ सुड़ा जाएगा पूरी तरीके से तो ये हमारे लिए क्या भाई नेचुरल फर्टिलाइजर का काम करेगा, नेचुरल फर्टिलाइजर का काम करेगा, खाद का काम करेगा, ठीक है, जिसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन और फास्फोरस है, नाइट्रोजन एंड फास्फोरस, क्या है भाई, नाइट्रोजन एंड फास्फोरस है इसमें, ठीक है, और बोरोन भी, जो कि मिट्टी के लिए बहुत अच्छा है। तो इस वजह से क्या किया जाता है कि इन खाद को निकाल निकाल के भाई फार्मर्स को सस्ते दामों पे बेच दिया जाता है, ताकि नाइट्रोजन और फास्फोरस उनकी मिट्टी में अच्छे से आ जाए, ताकि उनकी फसल भी ढंग से उग सके, समझ रहे हो। और बच्चों इसी गैस को बोला जाता है बायोगैस। क्या बोला जाता है इसको? जो गैस है इस गैस को बोला जाता है बायोगैस, ठीक है। और इसका जो मेन कंपोनेंट है, इसका जो मेन कंपोनेंट है वो कौन है बच्चों? इसका मेन कंपोनेंट है ठीक है, तो बायोगैस का मेन कंपोनेंट है मीथेन। कौन होता है? मीथेन, जो कि लगभग 75% होता है। और मीथेन कितना है? सी एच फोर, ये इसका फॉर्मूला होता है, ये इसका केमिकल फॉर्मूला होता है सी एच फोर मीथेन। ठीक है, ठीक। वैसे और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, लेकिन जो इसका मेन कंपोनेंट है बायोगैस का वो कौन है बच्चों? मीथेन है, जो कि फ्लेमेबल होता है। क्या होता है? फ्लेमेबल होता है, जिसमें लगभग बायोगैस के अंदर 75% के आसपास मीथेन गैस पाई जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों आपका ये खत्म हो गया। अब ये बात आती है कि बायोगैस एक बेस्ट फ्यूल क्यों बना, बायोगैस एक बेस्ट फ्यूल क्यों बना? सबसे बड़ी बात कि भाई ये इसलिए बेस्ट फ्यूल बना क्योंकि ये पॉल्यूशन नहीं करता, एयर पॉल्यूशन नहीं करता जलने पे। दूसरा, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू हाई है। तीसरा भाई क्या कि ये जलने के बाद राख नहीं छोड़ता। चौथा क्या भाई कि ये अब बड़े आसानी से क्या भाई गैस को इसको भाई क्या किया जा सकता है, सप्लाई किया जा सकता है। अगला, ये बाकी अदर फ्यूल से क्या है भाई, सस्ता है क्योंकि इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं होता इसको बनाने में। अगला क्या है कि इसको लाइटिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, फ्यूल के लिए और नॉन इंजन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात इसकी एक खास बात यह है कि रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है, मतलब इसको हम दोबारा बना सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से इसके बहुत सारे अच्छी बातें हैं। चलिए अगला आता है न्यूक्लियर एनर्जी। अगला क्या आता है? Nuclear energy. देखो आपके COURSE से ना ये काफी हद तक कट चुका है, ठीक है, तो इसके अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं, लेकिन आपको वो सारे पार्ट्स नहीं पढ़ने हैं नोट्स में से। ठीक है, तो क्या क्या है मैं बता देता हूँ आपको, ठीक, और अगले साल के लिए भी ये कटा हुआ ही रहेगा। ठीक है, बस मैं दो टॉपिक पढ़ा रहा हूँ जो कि सबसे ज्यादा पूछा गया है अभी तक। बाकी नोट्स आपके पास है, आपको एक बार रीड आउट करना है, ठीक है, सभी बच्चों को। उसके बाद आपका ये चैप्टर क्या हो चुका है, अब खत्म हो चुका है। ठीक, नेक्स्ट क्लास में नया चैप्टर शुरू करेंगे, मेटल एंड नॉन मेटल। देखिए अब दो टॉपिक है आपके पास, न्यूक्लियर एनर्जी। अब न्यूक्लियर एनर्जी दो तरीके से बनती है, एक बनता है न्यूक्लियर फिजन से, नाभिकीय विखंडन, और एक न्यूक्लियर फ्यूजन से, नाभिकीय संलयन। ठीक है, देखो होता क्या, फिजन का मतलब होता है टूटना और फ्यूजन का मतलब होता है मिलना। ठीक है, तो जैसे फिजन का पढ़ लेते हैं पहले, इसका पढ़ लेते हैं फिजन का, बाकी सब ओरल है, आप बहुत आराम से नोट्स में से पढ़ सकते हैं। ठीक है, हम्म, जैसे देखिए क्या है भाई, अब यूरेनियम है, यूरेनियम है, ठीक है, 92 235 होता है इसका, ठीक है। इसको भाई एक न्यूट्रिनो से हमने क्या करा दिया, रिएक्शन करा दिया, ठीक है। अब रिएक्शन कराते ही क्या होगा, फिजन होगा, टूटेगा। तो भाई न्यूक्लियर फिजन किसे कहते हैं, जब एक हैवी पार्टिकल, जब एक हैवी पार्टिकल लाइट पार्टिकल्स में टूट जाए, किसमें टूट जाए, लाइट पार्टिकल्स में टूट जाए, जब एक भारी तत्व हल्के तत्वों में टूट जाए, जैसे ब्रेन, ये क्या नाम है, बेरियम हो गया छप्पन एक सौ उनतालीस, और क्रिप्टॉन हो गया छत्तीस चौरानवे, ठीक है, और तीन न्यूट्रिनो निकले इसमें से, ठीक है, और ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ एनर्जी, और क्या निकली, ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो देखो एक भारी पार्टिकल दो हल्के पार्टिकल में टूट गया, और जब टूटा तो इतना तेज धमाका हुआ, एक ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ एनर्जी निकली, इतनी बड़ी लेवल पे एनर्जी निकली जो आसपास के हिस्सों को बिल्कुल मतलब क्या कर सकती है, जड़ से हटा सकती है। जैसे न्यूक्लियर बॉम्ब ब्लास्ट में भी कुछ ऐसा ही हुआ था, इसीलिए इसका रेडिएशन आज तक है, ठीक है। तो यही है बच्चों न्यूक्लियर फिजन, कि जब एक हैवी पार्टिकल लाइट पार्टिकल्स में टूट जाए। अब आता है न्यूक्लियर फ्यूजन क्या होता है, तो जब एक लाइट पार्ट यानी कि क्या भाई दो, यानी कि कई लाइट पार्टिकल्स मिलकर हैवी पार्टिकल्स बन जाए, ठीक है, जब हल्के तत्व मिलके क्या बन जाए, भारी बन जाए, तो उसी को बोला जाता है न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। क्या बोला जाता है, न्यूक्लियर फ्यूजन। जैसे मान लो मैंने ये ले लिया भाई, इसे कहते हैं प्रोटियम, क्या कहते हैं, प्रोटियम, और इसे कहते हैं ड्यूट्रियम, इसे क्या कहते हैं, ड्यूट्रियम। अब इनको हमने मिला दिया और मिलाते ही बन जाएँगे ये हीलियम, क्या बन जाएँगे ये, हीलियम। तो देख रहे हो दो हल्के एलिमेंट को मिलाया तो एक भारी एलिमेंट बन गया और न्यूट्रिनो निकला इसमें से एक, और क्या निकला, ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो मतलब क्या कि जब हमने किसी को मिला के एक हैवी चीज बना दी तो वो हो गया फ्यूजन, और जब एक को तोड़ के दो हल्की चीजें बना दी तो क्या हो गया, फिजन, ठीक है बच्चों। तो इसी तरीके से आपके पास था न्यूक्लियर एनर्जी। और बच्चों ये बहुत तरह से काम आता है, न्यूक्लियर एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी बनाने के भी काम आता है, और भी कई तरह की एनर्जी बनाने के काम आता है। लेकिन बच्चों ये सारी की सारी एनर्जी, ये सारी की सारी एनर्जी पॉजिटिव वे में भी यूज की जा सकती है और नेगेटिव वे में भी। पॉजिटिव वे में यूज की जा सकती है कब, जब इंसानों का भला, लेकिन और जब नेगेटिव कब, जब इंसानों का भला नहीं, ठीक है। जैसे अमेरिका ने हिरोशिमा नागासाकी पे वर्ल्ड वॉर के टाइम पर दो एटम बॉम्ब गिरा दिए थे, ठीक है, तो उनको देख लो आज तक इन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। तो भाई हम चीजें बनाते हैं अपने भलाई के लिए, मानव हित के लिए, लेकिन जब उसके उसी का गलत इस्तेमाल किया जाता है तो फिर भाई बहुत ही ज्यादा बुरा लगता है। जबकि लड़ाई नहीं होनी चाहिए, हमेशा खुशियां बांटनी चाहिए और ऐसी चीजें सीखो समझो जो भाई क्या आपके लाइफ में हमेशा आपको आगे बढ़ाने का काम करे, ना कि आपको किसी की नजरों में गिराने का काम करे, ठीक है। तो चलिए ये हो गया और इसी के साथ आपका चैप्टर भी खत्म हो गया, ठीक। इसके नोट्स को आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक। नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को मेटल नॉन मेटल का चैप्टर शुरू करवाऊँगा और लगभग मोस्टली हद टाइप तक खत्म करवा दूँगा, क्योंकि उसके भी आपको पीडीएफ की फोटोकॉपी मिलेगी, ठीक है। चलिए बाय।